तो आज हम चैनल में जो जैपनीज़ लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो खेला जाएगा Shimizu S Pulse versus Kawasaki Frontale के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो Shimizu S-Pulse और Kawasaki फ्रोंटाले के बीच ये मैच एस पल्स के होम ग्राउंड में दिन में 3 पीएम पे खेला जाएगा। अब अगर मैं जैपनीज़ लीग की बात करूं तो जो Kawasaki फ्रोंटाले है ये टीम जैपनीज़ लीग की the best team है। अगर आप देखेंगे इस सीजन ये नंबर वन पोजीशन में चल रहे हैं और लास्ट चार में से तीन सीजन जैपनीज़ लीग जीत चुके हैं। तो ऑफिशियली the best team है। 21 मैचेस में 17 विक्ट्रीज हैं, चार ड्रॉज हैं, यानी कि ये पूरे सीजन अभी तक एक भी लीग मैच नहीं हारे। तो इससे पता चलता है कितनी बड़ी टीम है। और अगर आप देखेंगे इन्होंने पूरी लीग में सबसे ज़्यादा 51 गोल स्कोर किए, इनके आसपास भी कोई नहीं है गोल स्कोरिंग में, और इनका डिफेंस भी बहुत अच्छा है। सिर्फ 15 गोल कंसीड किए हैं, 55 इनके पॉइंट है। और यहाँ पे श्योरली मैचेस जीतने चाहिए जितने भी वीक टीम्स के अगेंस्ट होंगे, क्योंकि ये जल्दी से जल्दी जो है लीग रैप अप करना चाहेगी। तो इससे आपको एक क्लियर कट इंडिकेशन मिल गया कि कितनी बड़ी साइड है Kawasaki फ्रोंटाले। इवन मैं ये कहूँगा कि ये एशिया की one of the top sides में आती है। अगर हम अपोनेंट Shimizu S-Pulse की बात करें तो वो अभी थर्टीन्थ पोजीशन में एक प्रॉपर मिड टेबल साइड है और हर सीजन लगभग इनका परफॉर्मेंस एवरेज सही रहता है। 21 मैचेस में पाँच विक्ट्रीज हैं इनकी, आठ ड्रॉज है, आठ इनकी लॉसेज हैं। बहुत एवरेज, सिर्फ 22 गोल स्कोर किए और सिर्फ 28 गोल ही कंसीड किए, 23 इनके पॉइंट है। तो Shimizu S-Pulse एक एवरेज साइड है और इनका अटैक उतना ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन इनका डिफेंस जो है वो ठीक ठाक है बाकी इनके आसपास की टीम्स के कंपैरिजन में। अगर मैं यहाँ पे हम देखेंगे तो क्लियर कट हमें पॉइंट्स टेबल देख के फेवरेट्स Kawasaki फ्रोंटाले नज़र आ रही है। अब हम देखते हैं रिसेंट फॉर्म। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जो Kawasaki फ्रोंटाले है इन्होंने लास्ट तीन चार मैचेस अपने लीग मैचेस नहीं खेले। ये एएफसी चैंपियंस लीग के ग्रुप स्टेज मैचेस खेलने गई थी और वहाँ इन्होंने सारे मैचेस अपने जीते हैं। इवन लास्ट फोर मैचेस के मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड्स लिखे हैं, किसी दूसरी कंट्री में वो मैच हुए थे। तो यहाँ पे आप देखेंगे एएफसी चैंपियंस लीग आप सभी जानते होंगे एशियन चैंपियंस लीग होती है। एट जीरो से यूनाइटेड सिटी को हराया, उसके बाद दो जीरो से फिर से यूनाइटेड को सिटी को, उसके बाद आप देखेंगे तीन एक से इन्होंने डेगू साइड को हराया जो बहुत बड़ी साइड मानी जाती है एशिया की। उसके बाद पिछला मैच चार जीरो से इन्होंने बीजिंग गुअन को हराया। तो लास्ट चार मैचेस में चार इनकी विक्ट्रीज है। एएफसी चैंपियंस लीग की फॉर्म भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लीग फॉर्म तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो अगर हम देखते हैं जो Shimizu S-Pulse है ये यही लीग मैचेस खेल ली थी, इन्होंने एक एक ड्रॉ खेला है, उसके बाद एक जीरो और दो एक की दो लगातार विक्ट्रीज हैं और जो इनका लास्ट मैच था ये दो दो ड्रॉ इन्होंने किया है। तो एक चीज़ आप देखेंगे जो Shimizu S-Pulse है इनकी रिसेंट फॉर्म भी अच्छी चल रही है। लास्ट चार में इन्होंने दो ड्रॉस किए हैं और दो इनकी विक्ट्रीज हैं, यानी कि पिछले चार में एक भी मैच नहीं हारे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि Kawasaki फ्रोंटाले के आगे जीत जाएंगे, क्योंकि Kawasaki फ्रोंटाले को हराना बहुत ज़्यादा टफ है। और अगर आज Shimizu S-Pulse Kawasaki को हराती है अगर आप एक एग्जांपल लेके देखिए, अगर ये उलटफेर करते हैं तो ये बहुत बड़ा उलटफेर होगा इस लीग का ही। अब हम डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम के साथ आठ ग्रैंड लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस हम यहीं कवर करते हैं, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मारेंगे, टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिलेगा, यहाँ से भी आप जुड़ के ज्वाइन कर सकते हैं। अब इस मैच में स्मॉल लीग में क्या है, मोस्टली बंदे Kawasaki फेवर वाली टीम लाएंगे, तो टीम सेम ही होगी, लगभग एक आध एक आध प्लेयर का ही फ़र्क होगा। तो एसएल के लिए उतना अच्छा मैच नहीं है, लेकिन जीएल में हम ज़्यादा से ज़्यादा टीम्स बना सकते हैं Kawasaki के फेवर में, एक दो रिवर्स क्लीन शीट ऐसे करके अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के अच्छा वर्क कर सकते हैं। तो आठ ग्रैंड लीग एक फाइनल एसएल टीम के लिए आपको जुड़ना है Telegram Channel के साथ, तो Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अब हम डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले हम Kawasaki फ्रोंटाले की बात करते हैं, जो कि क्लियर कट फेवरेट्स है। अब एक चीज़ आप देखिए, इनके जो एक इस सीजन के सेकंड टॉप स्कोरर है यू कोबायाशी, बहुत वेटरन प्लेयर है, वो इंजर्ड है। अगर शॉकिंगली स्टार्ट कर जाते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे नौ गोल दो असिस्ट है इनके इस सीजन, और बहुत वेटरन प्लेयर है, लगभग हर सीजन स्कोर करते ही हैं। अभी के लिए बाहर है। अब एक और मैंने कहीं पे न्यूज़ पढ़ी कि इस कैंप में एएफसी कप से रिटर्न होने के बाद कुछ कोविड आउटब्रेक हुआ है, प्लेयर्स इनके जो है कोविड पॉजिटिव भी हुए हैं। अभी के लिए मेरे पास श्योर न्यूज़ नहीं है कि वो कौन से प्लेयर हैं, तो जो भी होगा Telegram में अपडेट हो जाएगा। लेकिन अभी के लिए जो ये लाइनअप है, अगर इनमें से वो कोई प्लेयर बाहर हुआ तो जो भी उसकी रिप्लेसमेंट वगैरह होगी या उसके बदले मैं दूसरा प्लेयर लूँगा, सब Telegram में अपडेट करूँगा। तो एक बार फिर कह रहा हूँ, Telegram में जुड़ना आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब एक चीज़ कहूँगा, जैसा मैंने बताया स्मॉल लीग के लिए, क्योंकि Kawasaki यहाँ पे क्लियर कट फेवरेट्स है, हाई चांसेस है वो जीतेंगे और क्लीन शीट रखेंगे, तो यहाँ पे हम दो कॉम्बिनेशंस के साथ जा सकते हैं। एक प्रॉपर क्लीन शीट के लिए जाइए, सारे डिफेंडर्स पिक कीजिए और कुछ अटैकर्स पिक कीजिए, या आप एक अटैकिंग टीम ले जाइए, दोनों ही स्ट्रेटेजी अच्छी होगी, क्योंकि एक one nil two nil clean sheet का भी डिसेंट चांस है और एक बहुत high scoring four nil five nil four one five one type की स्कोर लाइन के भी एक बहुत अच्छा चांस है Kawasaki के फेवर में। तो अभी के लिए देखते हैं, सुंग इनके गोलकीपर है Kawasaki के, अभी के लिए इनको इग्नोर करूंगा क्योंकि अपोनेंट का गोलकीपर हमें ज़्यादा सेविंग पॉइंट्स देगा। Kawasaki के प्लेयर्स बहुत ज़्यादा अटैकिंग है, तो अपोनेंट का गोलकीपर अभी के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अब इनके डिफेंस सेक्शन में जो है ये चारों डिफेंडर्स तो लिस्टेड हैं ही, उसके अलावा जो हटाटे हैं इनके लेफ्ट लेफ्ट मिडफील्डर या लेफ्ट विंग बैक जो भी कह लीजिए, वो भी डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। तो अभी के लिए इनके डिफेंस सेक्शन में यहाँ पे पांच प्लेयर लिस्टेड है, जिसमें कि यमाने हैं, इनके दो सेंटर बैक है जेसल कोडोसा और टानीगुची, और इनके लेफ्ट बैक है नोबोरी जाटो, और इनके लेफ्ट विंग बैक या लेफ्ट मिडफील्डर है हटाटे। अब इन पांच में मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप मिनिमम इनके चार डिफेंडर श्योरली पिक कीजिए सेफ जाने के लिए, क्योंकि आपका अपोनेंट भी मोस्टली चांसेस यही है कि स्मॉल लीग में इनके चार या मैक्सिमम हो सकता है पांचों डिफेंडर पिक करे और क्लीन शीट का भी काफ़ी हाई चांस है। तो आप पांचों के साथ भी जा सकते हैं, ये भी एक डिसेंट स्ट्रेटेजी है, लेकिन मिनिमम मैं चार डिफेंडर श्योरली सजेस्ट करूंगा। अभी के लिए इनके राइट बैक यमाने मेरी नंबर वन चॉइस है। अगर आप देखेंगे एक राइट बैक के स्टेट तो दो गोल और सात असिस्ट है पूरे सीजन में, तो अगर आपका राइट बैक सात असिस्ट दे रहा है और गोल भी कर रहा है तो वो कितना इंपॉर्टेंट होगा। इसके अलावा डिफेंसिव पॉइंट भी ये देगा। तो यमाने मस्ट पिक है। हटाटे एक और बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर जो कि एक लेफ्ट मिडफील्डर है और ये लेफ्ट साइड से गोल भी करते हैं और डिफेंसिव पॉइंट भी आपको देंगे। अगर आप देखिए हटाटे के भी तीन गोल और एक असिस्ट है। तो Yamane, Hatate top two players. Nobori Zato जो इनके कैप्टन भी है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है और इनके अलावा अगर आप देखेंगे सिर्फ दो असिस्ट है, लेकिन ओवरऑल इनके डिफेंसिव स्टेट भी बहुत ज़्यादा हाई हैं। तो ये तीन प्लेयर मैं मस्ट पिक कहूँगा। बाकी आपको चौथा प्लेयर कोई एक, इन दोनों में कोई किसी एक के साथ आप जा सकते हैं, जेसल कोर्डोसो या टानीगुची, दोनों डिसेंट है। अभी के लिए कोर्डोसो के साथ मैं जाऊँगा, लेकिन टानीगुची भी एक डिसेंट प्लेयर है, एक होल्डिंग मिडफील्डर है। अब शिमिट उस केस में इंपॉर्टेंट होंगे जब आपको लग रहा है एक प्रॉपर लो स्कोरिंग मैच होगा। अभी के लिए मुझे लग रहा है दो या तीन गोल स्कोर कर सकती है Kawasaki, अगर इसी टीम के साथ खेलती है, कोई अनएक्सपेक्टेड चेंज टीम में नहीं होता है। तो फिलहाल के लिए अभी के लिए मैं शिमिट को इग्नोर करूंगा, लेकिन जीएल में एक लो स्कोरिंग टीम में बहुत अच्छे ऑप्शन होंगे, बहुत ज़्यादा पासिंग पॉइंट देंगे, टैकलिंग इंटरसेप्शन के थोड़े बहुत पॉइंट दे सकते हैं और रैंडम असिस्ट भी करते हैं, दो असिस्ट भी है इनके नाम। तो अभी के लिए शिमिट को मैं पिक नहीं करूँगा स्मॉल लीग में। अब सबसे मेन प्लेयर है इस साइड का, वो है लियांड्रो डमियाओ। अब लियांड्रो डमियाओ के आप स्टेट देखेंगे, बारह गोल सात असिस्ट, टॉप गोल स्कोरर और टॉप असिस्ट गेटर है। तो इस टीम का बेस्ट प्लेयर है, surely the best captaincy option इस मैच में होने वाला है। तो डमियाओ जैसे प्लेयर को हम श्योरली मिस नहीं कर सकते, तो इस मैच में स्मॉल लीग में हमारे कैप्टन होंगे। अब एक चीज़ मैं बताता हूँ, डमियाओ जो है ये इनके पेनाल्टी टेकर नहीं है। अब इस सीजन इनकी एक पेनाल्टी हुई है, वो लिए इनके राइट विंगर इनागा ने। अब इनागा क्या है, एक हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है। अगर आप देखेंगे सात गोल एक असिस्ट है, जो कि इनके स्टेट्स जो हैं काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, लेकिन इनके सात गोल ऐसे आए, किसी मैच में इन्होंने एक गोल मारा, उसके बाद दो तीन मैचेस फ्लॉप रहे, उसके बाद इन्होंने एक मैच में दो गोल मारे, फिर एक मैच में तीन गोल मारे, मतलब कभी भी ये कंसिस्टेंट परफॉर्म नहीं कर पाते। दो दो तीन तीन चार चार मैचेस तक फ्लॉप रहते हैं, उसके बाद इनका एक अच्छा मैच आता है, उसमें ये दो तीन गोल स्कोर कर देते हैं। तो इनागा पे भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन पेनाल्टीज़ में तो सेफ रहना है, तो आप इनको पिक कीजिएगा। मैं अभी पिक नहीं कर रहा हूँ। अब हो सकता है वो अच्छा दिन इनका आज हो, क्योंकि पिछले कुछ मैचेस से फ्लॉप रहे, आज इनके दो तीन गोल आ जाए। तो इससे आपको एक चीज़ का अंदाज़ा लग गया कि एक बहुत बड़ी जीएल पिक है। जीएल में आप श्योरली एक टीम में इनको कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अभी के लिए स्मॉल लीग में मैं फिफ्टी फिफ्टी कॉल कह रहा हूँ, या मे बी मैं इनको इग्नोर करूँगा। अब हमारे पास दो और प्लेयर है, मिटोमा और वाकिसाका। अब डमियाओ के बाद जो मेरे को इनके सेकंड बेस्ट अटैकिंग प्लेयर लगते हैं वो है मिटोमा। मिटोमा के आप देखेंगे आठ गोल हैं, तीन असिस्ट हैं। ओवरऑल बहुत क्रिएटिविटी है इस प्लेयर के पास, काफ़ी चांसेस क्रिएट करते हैं, काफ़ी ऑन टारगेट ये प्लेयर लेता है। तो मिटोमा और डमियाओ दो टॉप टू पिक्स मेरी इनके फॉरवर्ड सेक्शन से रहेंगे। इनागा के बारे में मैंने बताया हिट एंड मिस प्लेयर है, तो फिफ्टी फिफ्टी कॉल है। वाकिसाका एक और डिसेंट प्लेयर है, शिमिट से पहले प्रीफर आप कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि अटैकिंग मैच होगा, यानी कि दो तीन गोल आएंगे। अगर आप देखेंगे एक गोल दो असिस्ट है, लेकिन ओवरऑल जो अभी इन्होंने ए एफ सी मैचेस खेले हैं एशियन चैंपियंस लीग वाले, उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था, काफ़ी अटैकिंग पॉइंट इन्होंने दिए थे, गोल्स भी स्कोर किए थे। तो इन फॉर्म है वाकिसाका एक डिसेंट चॉइस हो सकते हैं।
तो ओवरऑल ये Kawasaki फ्रंटाले की प्रोबेबल इलेवन है। सभी सिनेरियो सभी प्लेयर्स के बारे में मैंने एक्सप्लेन किया है और ये इनके इस सीजन के स्टेट हैं। स्टेट देख के आपको टीम बनाने में काफ़ी हेल्प मिल सकती है। अब हम अपोनेंट की बात करते हैं, उससे पहले फिर रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल एसएल टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सबसे चैनल आपको मिल जाएगा। तो Telegram से जुड़ने का एक ही तरीका है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं Shimizu S-Pulse की, जिनके हम सिर्फ चार ही प्लेयर पिक करेंगे। तो इनके गोलकीपर गोंडा अभी के लिए इंपॉर्टेंट है, स्मॉल लीग में इनको मैं श्योरली पिक करूंगा। अब इनके चार डिफेंडर्स हैं हारा, वाल्डो, टाटसूटा और ओकोई। इसके अलावा जो इनके लेफ्ट विंग बैक हैं ये काटायामा, ये भी डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है अपोनेंट के विंग बैक की तरह ही। अब इन पाँच में मिनिमम एक या आप एक भी मत पिक कीजिए, अगर आपको लगता है बहुत हाई स्कोरिंग टू थ्री फोर गोल मारेगी जिससे डिफेंडर नेगेटिव पॉइंट देंगे, उस केस में आप एक भी डिफेंडर मत पिक कीजिए। लेकिन फिर भी अभी के लिए मैं इनके मिनिमम एक डिफेंडर को स्मॉल लीग में पिक करूंगा, वो मेरी चॉइस होगा हारा, जो इनके राइट बैक है। अब हारा को लेने का रीजन यह है, लास्ट दो लीग मैचेस में इनके दो गोल है एज अ राइट बैक, तो एक राइट बैक अगर आपका दो गोल मार रहा तो इंपॉर्टेंट हो जाता है, रिसेंट फॉर्म अच्छी है, दो गोल एक असिस्ट है। और दूसरी बात यह है सिलेक्शन भी हाई है, तो एक सेफ प्लेयर रहेंगे। हालांकि जो वाइल्डो है इनके भी दो गोल हैं, तो वाइल्डो भी एक और डिसेंट ऑप्शन है, इनके सेंटर बैक दो गोल एक असिस्ट इनके भी है, लेकिन रिसेंट फॉर्म हारा की अच्छी है। इसके अलावा ओकोई का भी ठीक ठाक डिफेंसिव नंबर्स हैं, बाकी और डिफेंडर ने कुछ ज़्यादा खास किया नहीं है। तो इन पाँच में किसी एक या दो के आपको चूज़ करना है, तो हारा या वाइल्डो में किसी एक के साथ या दोनों को आप पिक कर सकते हैं। अब एक चीज़ बता रहा हूँ, उलटफेर कभी भी हो सकता है। लिवरपूल जैसा क्लब इतने टाइम बाद अपने घर में हार गया था, स्ट्रीक ब्रेक हुई थी, तो यहाँ पे जो है Kawasaki फ्रंटाले की स्ट्रीक भी कभी भी ब्रेक हो सकती है, फुटबॉल है कुछ भी हो सकता है। तो जीएल में हम एक रिवर्स क्लीन शीट वाली टीम श्योरली ले जाएंगे, वन नील Shimizu S-Pulse वाली। तो उस टीम के लिए जो भी जीएल टीम होगी वो आपको Telegram में मिलेगी। तो फिर रिमाइंड दिला रहा हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मियामोटो और टाकेउची दो डिफेंसिव मिडफील्डर हैं, लो स्कोरिंग मैचेस में दोनों अच्छे हो सकते हैं, या ऐसे मैचेस में दोनों डिसेंट ऑप्शन हो सकते हैं जहां पे अपोनेंट काफ़ी हाई क्वालिटी का है, तो अच्छे डिफेंसिव पॉइंट आपको दे सकते हैं। अभी के लिए दोनों में कोई स्टैंड आउट पिक नहीं है, लेकिन टाकेउची थोड़े एक्सपीरियंस है, मियाटोमो यंग है, तो दोनों में से मे भी किसी एक या दोनों को आप कंसीडर जरूर कर सकते हैं। अभी के लिए मैं फिफ्टी फिफ्टी कॉल कह रहा हूँ। अब इस टीम का जो बेस्ट प्लेयर है वो है थियागो सेंटाना। ये पहले पोर्टुगीज लीग में भी खेला है, आप देखिए छः गोल है, स्टैंड आउट गोल स्कोरर है, टॉप स्कोरर और एक असिस्ट है। तो सेंटाना को गोलकीपर के साथ मैं श्योरली पिक करूंगा। अब हमारे पास एक स्पॉट बचता है, क्योंकि अभी के लिए सेंटाना गोंडा दो दो प्लेयर मैं यहाँ से चूज़ करूंगा, वाइल्डो हारा में किसी एक को मैं चूज़ करूंगा। अब जो एक स्पॉट है उसके लिए हमारे पास दो ऑप्शन है या तीन ऑप्शन है, इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं, या आप एंटोनियो को पिक कर सकते हैं जिनका नाम है कार्लिनियो, सी एंटोनियो। इनके ओवरऑल लास्ट दो सीजन अच्छे गए, लेकिन ये सीजन अटैकिंग वाइज अच्छा नहीं जा रहा, एक गोल एक असिस्ट है, लेकिन ओवरऑल ये प्लेयर काफ़ी चांसेस वगैरह क्रिएट करता है, अच्छी क्रिएटिविटी है और कभी भी गोल कर सकता है अगर फॉर्म में आता है तो एक डिसेंट ऑप्शन है। सुजुकी एक और डिसेंट ऑप्शन है, इनके भी ऑफेंसिव डिफेंसिव नंबर काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। तो सुजुकी एंटोनियो में किसी एक के साथ आप जा सकते हैं या आप दोनों को इग्नोर करके इन दोनों में किसी एक के साथ जा सकते हैं एज अ फोर्थ प्लेयर। लेकिन जीएल के लिए आप समझ गए होंगे ये दोनों प्लेयर एक अच्छी जीएल पिक रहने वाले हैं। हालांकि सुजुकी के भी आप देखेंगे कुछ ऑफेंसिव नंबर्स उतने स्टेट वाइज हाई नहीं है, लेकिन गेम प्ले इनका अच्छा है और और गेम देख के इनका ऐसा लगता है कि ये श्योरली बंदा स्कोर कर सकता है। तो अभी के लिए इन दोनों में, इन तीन चार में किसी एक के साथ आप जा सकते हैं। मेरी चॉइस में भी मैं स्लाइटली एंटोनियो को फेवर करूं क्योंकि इनके पास क्रिएटिविटी अच्छी है और एक ये ब्राज़ीलियन प्लेयर है, तो जो ब्राज़ीलियन प्लेयर होते हैं वो एशियन लीग्स में हमेशा ही अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो Shimizu S-Pulse की प्रोबेबल इलेवन है, सभी प्लेयर सभी सिनेरियोज मैंने एक्सप्लेन किए हैं और ये इनके स्टैट है इस सीजन के। ये स्टैट देख के आपको टीम क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है वो Kawasaki टू जीरो विक्ट्री की है, क्लियर कट क्लीन शीट वाली, या दूसरी है थ्री वन में भी एक गोल Shimizu S-Pulse भी स्कोर कर दे। हालांकि यहाँ पे उलटफेर कभी भी हो सकता है, फुटबॉल है। अब जो मैंने डेमो रफ टीम बनाई है, मैंने चारों डिफेंडर्स कवर किए हैं Kawasaki के और इनके गोलकीपर और एक डिफेंडर मैंने शिमिजू से पिक किया, डमियाओ, मिटोमा ये दोनों मैंने पिक किया और मैंने अभी के लिए वाकी जाका को पिक किया। अब यहाँ से मैंने जैसे बताया कार्लिनियस और थियागो सेंटाना पिक किए, कैप्टन डमियाओ है। वाइस कैप्टनसी में आपके पास मिटोमो बहुत अच्छा ऑप्शन है, यमाने डिफेंस से अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा थोड़ा सा वाकी जाका एक रिस्की वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी आपके पास है। अगर आपको लगता है टू वन टाइप की स्कोर लाइन होगी देन थियागो सेंटाना को भी कर सकते हैं वाइस कैप्टन, जो कि अपोनेंट से स्टैंड आउट प्लेयर है। तो अभी के लिए फिलहाल डेमो रफ टीम है, श्योरली लाइनअप आने के बाद इस टीम में चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं। तो मेरी अपडेटेड फाइनल एसएल टीम और आठ ग्रैंड लीग टीम आपको मिलेगी Telegram Channel में, लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लीजिए।